नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर लिपिका मेहता है। विटामिन D3 की अगर आपकी body में कमी हो रही है और वो क्यों हो रही है पहले तो ये जानना ज़रूरी है, उसके symptoms आपको क्या-क्या देखने को मिलेंगे और ऐसा क्या आप कर रहे हैं आपकी डाइट में या फिर आप ऐसी क्या मेडिसिन्स खा रहे हैं जिसकी वजह से आपको विटामिन D3 कम हो सकता है, आज इसके बारे में भी हम थोड़ा जान लेते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले विटामिन D3 की कमी की कारण क्या है। तो देखिए, जब D3 की बात करते हैं ना तो सबसे पहले विटामिन डी क्या है वो जानने की ज़रूरत है। देखिए, जो विटामिन डी है वो दो तरह के होते हैं, एक विटामिन डी टू होता है और एक विटामिन D3 होता है। आज इस वीडियो में जब हम बात करेंगे तो हम विटामिन D3 के बारे में बात करेंगे, मतलब कॉलीकैल्सिफेरॉल, या ऐसे बोल सकते हैं कि 25 हाइड्रोक्सी विटामिन डी, मतलब ऐसा विटामिन, ऐसा विटामिन D3 या ऐसा विटामिन जो हमारी body में ब्लड में घूम रहा है और हमारी body उसको खुद प्रोड्यूस कर रही है। मतलब सिंपल भाषा में समझिए, जो विटामिन D3 है वो हमारी जो body है ना वो सनलाइट से एक्सपोज होकर प्रोड्यूस करती है। देखिए, जो आपका स्किन है, ठीक है, सनलाइट डायरेक्ट कांटेक्ट जब आपके स्किन से करती है तब आपकी body में विटामिन D3 आता है। विटामिन जो D3 है वो इस चीज़ पर भी डिपेंड करता है कि आपका एक्सपोज सरफेस कितना है। मतलब अगर आप मान लीजिए आप धूप में जा रहे हैं और फुल क्लोथ्स पहन के जा रहे हैं तो आपका विटामिन D3 एब्जॉर्ब नहीं होगा, क्योंकि विटामिन D3 को एब्जॉर्ब होने के लिए स्किन का सरफेस लगता है। अगर स्किन का सरफेस नहीं मिल रहा है विटामिन सनलाइट को तो आ, आपका जो विटामिन D3 है वो नहीं बनेगा। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि अगर आप धूप में भी बैठ रहे हैं और फिर भी आप ऐसे बोल रहे हैं कि यार हमको तो विटामिन डी डेफिशिएंसी कैसे हो सकती है, हम तो पूरे टाइम धूप में बैठते हैं, तो हो सकती है क्योंकि आप जब अगर धूप में बैठते हैं तो उस टाइम पर आप अपने सरफेस जो है स्किन सरफेसेस को क्लोज करके बैठते हैं, इसलिए आपको विटामिन D3 की कमी हो सकती है। देखिए, जो सनलाइट है उससे जो डायरेक्ट विटामिन एब्जॉर्ब होता है उसके बाद क्या होता है कि वो हमारे ब्लड में जाता है और बहुत सारे कंपोनेंट्स में बनने में हेल्प करता है या एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। अगर विटामिन D3 का देखा जाए तो कैल्शियम और जो फॉस्फेट लेवल्स हैं वो विटामिन D3 के लेवल पे बहुत डिपेंडेंट होते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए आपने कुछ अच्छा खाना खाया, आपको मैं एग्जांपल दे देती हूँ एक छोटा सा कि अगर आपने मिल्क पिया, मिल्क में बहुत ज़्यादा क्या था, कैल्शियम और फॉस्फेट था। अब आपने मिल्क पी लिया, मिल्क में कैल्शियम था, आपकी body को कैल्शियम को अब एब्जॉर्ब करा करना है और कैल्शियम को काम में लेना है। अगर आपकी body में विटामिन D3 नहीं होगा तो आपका जो कैल्शियम है वो किसी काम का नहीं है और कैल्शियम एब्जॉर्ब भी नहीं होगा और वो काम भी नहीं करेगा। तो विटामिन डी का जो इम्पोर्टेंट काम है वो कैल्शियम को वर्क कराने का काम विटामिन डी करता है। तो अगर आपकी body में विटामिन D3 की कमी है तो काफ़ी बार देखा जाता है कि आपकी body में कैल्शियम की भी कमी हो जाती है।
अब अगर आप एग्जाम्पल लीजिए, आपकी body में विटामिन कम हो गया, कैल्शियम कम हो गया और आपकी जो बोन्स है उसमें कैल्शियम बहुत ज़्यादा है, तो आपकी body क्या करेगी कि बोन्स में से जहाँ पर जहाँ कैल्शियम है वहाँ से लेने लग जाएगा क्या, कैल्शियम। अगर आपकी आपकी body जो ब्लड है वो कैल्शियम जो डिपॉजिट ऑलरेडी body में है वो लेने लग जाएगा तो आपकी जो बोन्स है वो वीक हो जाएंगी। रीज़न उसका यही है, अगर body में कहीं भी किसी भी तरह से कोई भी कमी होती है ना तो हमारी body में पहले का जो एब्जॉर्ब चीज़ होती है वो यूटिलाइज होती है। वैसे ही अगर अगर देखे जाए कि अगर आपकी body में vitamin D3 की डेफिशिएंसी हो गई तो साथ में आपको कैल्शियम डेफिशिएंसी हो जाती है, और क्योंकि body जो है कैल्शियम जो है वो बोन से लेना चालू कर देगी तो आपकी बोन्स बहुत वीक हो जाएंगी। देखिए, जब हम बोन्स की बात करते हैं तो अगर वीक बोन्स होने लगेंगी तो क्या होगा, आपको जल्दी जल्दी फ्रैक्चर्स होंगे। तो ऐसा भी देखा गया है कि vitamin D3 की डेफिशिएंसी की वजह से लोगों के पैर बहुत जल्दी मुड़ते हैं। काफ़ी बार देखा जाता है कि बोन्स में बहुत ज़्यादा पेन होने लग जाता है, फ्रैक्चर बहुत जल्दी होते हैं। ज़्यादातर महिलाओं में ये देखा गया है कि ऑस्टियोपोरोसिस की दिक्कत, मतलब अब आपकी बोन, आपके जो जॉइंट्स थे, जो नी जॉइंट थे, उसके अंदर क्या हो रहा है कि जो बोन मिनरलाइजेशन होना था या जो कैल्शियम बनना था वो ढंग से नहीं बन पा रहा है और बोन से कैल्शियम निकाला जा रहा है, तो उसकी वजह से ऑस्टियोपोरोसिस मतलब कि ऐसी बोन्स वीकनेस की दिक्कत या सॉफ्टनिंग ऑफ बोन्स भी, ऑस्टियोमलेशिया की भी दिक्कत आपको हो सकती है। अगर आपको बोन्स और बोन्स में फॉस्फोरस और कैल्शियम डेफिशिएंसी क्योंकि विटामिन की वजह से हो रही है तो अक्सर देखा जाता है कि बच्चों में रिकट्स की दिक्कत, मतलब कि जो ऐसे बच्चे जिनकी बो लाइक लाइक बहुत सॉफ्ट बोन्स हो जाती है और ऐसे बो लाइक अपीयरेंस हो जाती है, बच्चों में देखा जाता है कि वो अक्सर vitamin D3 की डेफिशिएंसी और कैल्शियम डेफिशिएंसी की वजह से हो सकता है। देखिए, अगर मैं vitamin D3 की बात कर रही हूँ तो मैं ये ज़रूर बोलूँगी कि vitamin D3 is directly proportional to calcium levels, मतलब अगर विटामिन डी का लेवल कम हो रहा है तो हो सकता है कि कैल्शियम का लेवल भी साथ के साथ आपको कम ही मिले। अगर vitamin D3 के बारे में हम और जानें तो हमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट फीचर देखा जाता है वो मस्कुलर क्रैम्प्स का देखा जाता है। मतलब आपकी body में मसल्स बहुत ज़्यादा पेन करने लग जाती है, बहुत वीकनेस, फटीग जैसा महसूस होता है, मतलब ऐसा लगता है कि शरीर में जान नहीं है, चलने फिरने का मन नहीं कर रहा है, बहुत ज़्यादा अर्ली फ्रैक्चर्स, बहुत ज़्यादा बोन डिफॉर्मिटीज़, डिफॉर्मिटीज़ मतलब आपकी body जो बोन्स है वो एकदम नॉर्मल होती है, ढंग से बनी हुई, जो जैसी बनावट होनी चाहिए वैसी होती है, लेकिन अगर vitamin D3 deficiency आपको हो गई है तो आपकी जो बोन्स है वो आड़ी टेढ़ी बनने लगेंगी, मतलब कि जैसे बोन्स को बनना चाहिए था वो उस तरह से नहीं बन पा रही हैं।
तो बोन डिफॉर्मिटीज़ जो है वो अक्सर vitamin D3 Deficiency की देखी जाती है। मस्कुलर क्रैम्प्स देखे जाते हैं। अक्सर देखा जाता है कि जिनको विटामिन D3 की डेफिशिएंसी होती है उनको मूड डिसऑर्डर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। मूड डिसऑर्डर्स मतलब कि काफ़ी ज़्यादा एकदम से सैडनेस महसूस करना, एंग्जाइटी महसूस करना, ऐसा लग रहा है कि मन में कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। और अक्सर ये मेनोपॉज के टाइम पर देखा जाता है। मेनोपॉज का मतलब है कि जब आपके मेंसेस बंद होने वाले हों तो उन महिलाओं में 50 की जो उम्र होती है उस समय पर देखा जाता है कि उनको ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोमलेशिया या फिर बोन डिसऑर्डर्स बहुत जल्दी होते हैं। विटामिन D3 का जो भी कैप्सूल आपको दिया जाता है वो एक सर्टेन लिमिट्स में आपको दिया जाता है, वो आप ले सकते हैं। और हर ऑर्थोपेडिशियन या हर एक डॉक्टर जब भी आपको बोन रिलेटेड पेन्स होते हैं ना तो आपको विटामिन D3 सबसे पहले दिया जाता है। देखिए, अब विटामिन D3 से रिलेटेड जितने भी लक्षण मैं आपको बताना चाहती थी वो मैंने आपको लगभग सब बता दिया है। अब लास्ट में ना मैंने आपको बोला था कि मैं कवर करूँगी वो पार्ट कि ऐसी कौन सी मेडिकेशंस आप ले रहे हैं जिसकी वजह से आपको विटामिन D3 कम हो रहा है, ऑल्दो आप सनलाइट में बैठ रहे हैं तब भी। तो देखिए, पहली बात तो सनलाइट की जब हम बात करेंगे तो सही समय सनलाइट पे बैठने का ऐसा नहीं है कि अगर आपको गर्मी भी है, बहुत ज़्यादा बाहर धूप है और फिर भी आप बैठे हैं क्योंकि आपको विटामिन डी की कमी लग रही है। देखिए, ये बहुत गलत है, उसकी वजह से आपको डिहाइड्रेशन भी हो सकता है। आपको जो है, आपको जो सनलाइट लेनी है वो मॉर्निंग आवर्स के लेनी है। सबसे अच्छी सनलाइट वही होती है जैसे ही सनराइज़ हो रहा है उस समय पे जो लाइट होती है, सनलाइट होती है, वो बहुत ज़्यादा प्योर सनलाइट होती है और उस टाइम पे रेडिएशंस जो होती हैं वो सबसे अच्छी होती है। आप उस समय पे सन सन एक्सपोजर कीजिए, आपके लिए सबसे अच्छा समय माना जाता है। पहले आ, जो हमारे शास्त्र बोलते हैं और साथ में हमको योगा की बुक्स में भी ऐसा देखने को मिलता है कि सूर्य नमस्कार या सुबह सुबह जो एक्सरसाइजेज होती हैं या सुबह सुबह की जो वॉक होती है वो सबसे अच्छी होती है, क्योंकि उससे क्या होता है कि आपको एक तो सनरेज मिल जाती हैं। जब आपको सनरेज मिल रही हैं और वो भी सही समय पर मिल रही हैं तो उससे ना तो डार्कनिंग ऑफ स्किन होगी। कभी-कभी देखते हैं ना कि सनलाइट में बहुत ज़्यादा जाते हैं तो हमें काला पड़ जाता है स्किन, मेलानिन बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हो जाता है। तो अगर आप मॉर्निंग में सनराइज के टाइम पर अगर आप लेंगे सनलाइट तो सबसे बेस्ट होगा। ऐसी कौन-कौन सी मेडिकेशंस है वो जानना अभी आपको ज़रूरी है। तो सबसे पहले जब मैं प्रॉब्लम की बात करती हूँ तो सबसे पहला जो ड्रग है जो प्रॉब्लम क्रिएट करता है दैट इज़ लेक्सेटिव्स। मतलब अगर आपको बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन रहता है और कॉन्स्टिपेशन रहने की वजह से आप लेक्सेटिव्स का यूज़ कर रहे हैं, ऐसे स्टूल सॉफ्टनर्स ले रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है कि विटामिन D3 का जो एब्जॉर्प्शन है वो कम हो जाता है।
दूसरा मेजर कॉज जो देखा गया है विटामिन D3 का, वो देखा गया है कि लिपिडीमिया है आप में। हाइपर लिपिडीमिया मतलब अगर आपकी body में कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ज़्यादा हो रहा है तो कोलेस्ट्रॉल लेवल को घटाने के लिए हम क्या करते हैं, ऐसी मेडिसिन लेते हैं जो कोलेस्ट्रॉल लेवल को लो कर दें। ड्यूरिंग दैट मैकेनिज्म जब आपकी body में जो वो दवाई है वो कोलेस्ट्रॉल को कम कर रही होती है, उसके साथ में आपको आपके विटामिन D3 को भी वो कम कर देती है। तो ऐसी जो दवाइयाँ हैं वो भी आपके विटामिन D3 के लिए प्रॉब्लमेटिक है। एंड थर्ड जो है, जितने भी स्टीरॉयडल मेडिसिन हैं वो सारी की सारी आपको विटामिन D3 deficiency देती है। अगर आप यह दवाइयाँ ले रहे हैं तो आप साथ में सप्लीमेंटेशंस लेना स्टार्ट करिए विटामिन D3 का। और अगर आप कोई भी ऐसे symptoms से परेशान हैं तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कीजिए। कुछ एक टेस्ट कैसा हो, कैसे होता है ये टेस्ट और इसको नेचुरली हम विटामिन D3 को हमारी body में कैसे बढ़ा सकते हैं, इसकी नॉर्मल रेंज क्या है, अगर इन सब के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो हम आपको डिस्क्रिप्टिव डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक्स प्रोवाइड कर सकते हैं, आप वह देखिए और इससे आपको फुल जानकारी हो सकती है विटामिन के बारे में। धन्यवाद। अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ और वीडियोस देखनी है तो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। धन्यवाद।